हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल the story knowledge में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं David Bach की बुक the latte factor की summary. The latte factor 2019 Brooklyn में रहने वाली एक इमेजिनरी यंग वुमन जोई की कहानी है। मैनहट्टन में उसके पास एक अच्छी नौकरी होने के बावजूद वह समझ नहीं पाती कि पैसों की बचत कैसे की जाए। लकीली उसकी मुलाकात हेनरी नाम के एक बुजुर्ग आदमी से हुई, जिसने उसे financial freedom के 3 सीक्रेट्स बताए, जिस पर अमल करके उसकी जिंदगी बदल गई। हम में से ज़्यादातर लोगों की तरह जोई भी अपनी मनचाही जिंदगी अफोर्ड नहीं कर सकती। आखिरी बार कब आप कुछ ऐसा करना चाहते थे जिसके लिए आपने खुद को ये कहकर मनाया कि आप इसे अफोर्ड नहीं कर सकते? चाहे वह एशिया में आपका ड्रीम डेस्टिनेशन हो या कोई नया इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखना हो, इन सारी चीज़ों के लिए पैसा, वक्त और एनर्जी की ज़रूरत होती है जो कि हम में से बहुतों के पास नहीं है। लेकिन अगर अपने सपनों को हासिल करना और रिटायरमेंट के लिए पैसा बचाना आपकी सोच से ज़्यादा आसान हो तो। खैर, जोई से मिलिए एक इमेजिनरी कैरेक्टर जिसकी परेशानियां हम में से ज़्यादातर लोगों जैसी ही हैं। वह अपनी अच्छी सैलरी वाली जॉब में काफ़ी मेहनत करती है, लेकिन फिर भी अपने सपनों को हासिल करने के लिए पैसे ना होने की मुश्किलों से बाहर नहीं निकल पाती। इस video में हम जानेंगे कि हेनरी नाम के एक बुजुर्ग आदमी की मदद से जोई अपने आप को पैसों की परेशानी से बाहर निकालने में कैसे कामयाब रही। इसके अलावा भी आप जानेंगे कि कैसे कंपाउंड इंटरेस्ट आपको मिलीनियर बना सकता है, क्यों बजटिंग नहीं, ऑटोमेशन फाइनेंशियल कामयाबी का रास्ता है, और कैसे हर रोज़ $5 बचाना financial freedom हासिल करने के लिए काफ़ी है। इस किताब का मेन कैरेक्टर ब्रुकलिन की 27 साल की जोई है, जो एक ट्रैवल मैगजीन में काम करती है। उसकी नौकरी अच्छी है, लेकिन न्यूयॉर्क में रहना काफ़ी महंगा है। ऊपर से उसे स्टूडेंट लोन और क्रेडिट कार्ड लोन भी देना है और उसकी लाइफ में किसी भी तरह की कोई फजूल खर्ची नहीं है, फिर भी अपने महीने का खर्च बड़ी मुश्किल से चला पाती है। पैसों की कमी उसकी ज़िंदगी की एक आम प्रॉब्लम बन गई है, चाहे वह फोटोग्राफी कोर्स हो या दुनिया घूमने का उसका सपना, हमेशा एक ही जवाब होता है, मैं अफोर्ड नहीं कर सकती। हम जोई की स्टोरी 3 साल पहले से जानेंगे, उसकी मंडे की सुबह से। हमेशा की तरह काम से पहले उसने अपने पास ही कॉफ़ी शॉप हेलेना से एक डबल शॉट लाटे खरीदा। अंदर ब्रुकलिन का कल्चर पता चल रहा था और कैफ़े की दीवारें आर्ट और तस्वीरों से सजी हुई थी और उस जगह में एक कंफर्टेबल और हिपस्टर वाइब थी। लेकिन सुबह के वक्त की सीसाइड गोल्फ की तस्वीर ने जोई का ध्यान खासतौर से खींचा। लाटे ऑर्डर करते वक्त उसके पास तस्वीर को देखने के लिए कुछ पल ही थे, लेकिन उसे कुछ अपना सा महसूस हुआ।
हाथ में लाटे लिए अपना काम जारी रखते हुए ज़ोई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के स्टेशन पर पहुंच गई। स्क्रीन पर एक एडवर्टाइजमेंट आया जिसमें फैफे में मौजूद जैसी फोटो थी। तस्वीर के साथ एक मैसेज था, अगर आपको नहीं पता कि आप किस रास्ते पर चल रहे हैं तो हो सकता है आखिर में आपको मंजिल पसंद ना आए। इस मैसेज को पढ़ने के बाद वह अपनी जिंदगी के बारे में सोचने लगी। वह कहाँ जा रही थी, उसके सपने क्या थे और उन्हें पूरा करने के लिए वह क्या कर रही थी। इससे पहले कि इसका जवाब हासिल कर पाती, उसे एहसास हुआ कि वह काम के लिए लेट हो रही है। उसने अपने मकसद की तरफ चलना शुरू कर दिया। World Trade Center, home of travel magazines, जहां वह काम करती थी। कुछ घंटों बाद बॉस बाबरा के साथ उसके लंच करने का वक्त था। बाबरा ने देखा कि ज़ोई उस दिन कुछ खोई सी लग रही थी और पूछ लिया कि उसके दिमाग में चल क्या रहा है। तो ज़ोई ने हेलेनाज में मौजूद उस तस्वीर के बारे में बताया और यह भी कि अपने लिविंग रूम के लिए ऐसी फ़ोटो अफोर्ड कर पाना वह कितना पसंद करेगी। बाबरा ने ज़ोई को हेनरी नाम के कॉफ़ी बेचने वाले एक बुजुर्ग से बात करने की सलाह दी, जो कि उसी कॉफ़ी हाउस में थे जहां से ज़ोई डेली कॉफ़ी लेती है, और कहा कि उनसे उस फोटो के बारे में पूछो और देखो वह क्या कहते हैं। हेनरी ने ज़ोई को लाटे फैक्टर के बारे में बताया। अगली सुबह ज़ोई हेलेनाज में उस सीसाइड गोल्फ की तस्वीर को ध्यान से देखने के लिए रुकी जिसके नीचे प्राइस टैग लगा था $1200, एक तस्वीर के लिए महीने भर का किराया। फिर भी उस तस्वीर की खूबसूरती को सराहते हुए और उस आइलैंड के बारे में सोचते हुए जहां यह तस्वीर ली गई थी, वह वहीं खड़ी रही। तभी किसी ने उसे पीछे से टोका, माइकोनोस। लगभग अपनी लाटे को गिराते हुए वह हेनरी से मिलने के लिए मुड़ी, वही कॉफ़ी बेचने वाला जिसके बारे में बाबरा ने उसे बताया था। उस तस्वीर के लिए दोनों की ही पसंद जाहिर हो जाने के बाद हेनरी ने ज़ोई से पूछा, वह उसे खरीद क्यों नहीं लेती। उसने झेपते हुए जवाब दिया कि वह एक फ़ोटो की इतनी महंगी कीमत अदा करना अफोर्ड नहीं कर सकती है। हेनरी ने फिर ऐसा कुछ कहा जिसकी उम्मीद ज़ोई ने नहीं की थी। हेनरी ने कहा कि अगर वह यह लाटे खरीदना अफोर्ड कर सकती है तो फोटो भी अफोर्ड कर सकती है। लेकिन ज़ोई ने इज्जत के साथ उनकी इस बात को नज़रअंदाज कर दिया और अपने काम के लिए रवाना हो गई। दिन भर उसे हेनरी की बात याद आती रही। वेडनेसडे की सुबह ज़ोई अपनी लाटे लेने के लिए हेलेनाज में थी। उसने हेनरी को अपनी फेवरेट फोटो के सामने खड़े देखा। दोबारा बातचीत होने के बाद उसने हेनरी से उनकी पिछली बात को एक्सप्लेन करने के लिए कहा। तभी हेनरी ने ज़ोई के साथ financial freedom के 3 सीक्रेट शेयर करना शुरू किया। उनमें पहला था कि ज़ोई को सबसे पहले अपने ऊपर खर्च करना शुरू करना होगा। इसका मतलब यह देखने के बजाय कि महीने के सभी खर्चों के बाद उसके पास अपने लिए पैसे बचे हैं या नहीं, उसे सबसे पहले अपने लिए सोचना चाहिए। इसका यह भी मतलब है, इससे पहले कि गवर्नमेंट उससे इनकम टैक्स देने लगे, उसे कुछ अपने लिए रिटायरमेंट प्लान में रख लेने चाहिए।
हेनरी ने आगे कहा, इसे कंपाउंड इंटरेस्ट के साथ जोड़ लो और पैसा बढ़ता जाएगा। हर रोज सिर्फ $5 बचाने से कंपाउंड इंटरेस्ट के जरिए एक साल बाद यह $1,855 हो जाएगा और 40 साल बाद $948,611। यह सब उस $5 की लाटे की कीमत पर। सोई सोचने लगी, अगर वह कैफे में खर्च करने के बजाय काम के लिए लंच भी घर से ही ले जाए तो? अगर वह अपने वर्क वीक में खर्च की आदत बदल दे और हर रोज $25 बचा ले तो कितना जमा कर पाएगी? हेनरी ने कैलकुलेट करके बताया कि 40 साल में $3.4 मिलियन। यकीनन जोई को इस बारे में काफ़ी सोचना होगा। दूसरी सुबह, दूसरी लाटे। जोई को फाइनेंस करने के इस सीक्रेट पर यकीन नहीं हो रहा था और उसने अपने सवालों के जवाब पाने के लिए हेनरी से दोबारा मिलने का फैसला किया। लकीली वह मिलने के लिए तैयार थे। जब उसने पूरे पे योरसेल्फ फर्स्ट को समझ लिया तो जोई ने बताया कि वह खुद को लगातार यह करते रहने के लिए डिसिप्लिन नहीं समझती। हेनरी ने माना कि यह एक अनरियलिस्टिक नजरिया है। तभी उन्होंने जोई के साथ financial freedom का दूसरा सीक्रेट शेयर किया, बजट नहीं ऑटोमेटिक करो। हेनरी ने समझाया कि कॉर्पोरेशन के लिए बजट कारगर हो सकता है, लेकिन जब किसी शख्स की फाइनेंशियल प्लानिंग की बात आती है, यह हकीकत में काम नहीं करता। लोग बिजी हैं और उनके पास पैसों के हर लेन देन का हिसाब रखने का वक्त नहीं है। हेनरी ने आगे बताया कि इसका सोल्यूशन ऑटोमेटिक पेमेंट सिस्टम है, ताकि जब भी उसे अपनी पेमेंट मिले उसमें से कुछ हिस्सा टैक्स, खर्च और ग्रिड में अपने आप चला जाए। एक बार ऑटोमेटिक पेमेंट सिस्टम सेटअप हो गया तो वह अपने आप चलेगा। उसके लिए किसी डिसिप्लिन और सेल्फ कंट्रोल की ज़रूरत नहीं होगी। हेनरी ने कहा, ज़्यादातर कंपनियों के बारे में सोचो, चाहे वह केबल प्रोवाइडर हो या लोकल जिम, वह ऑटोमेटिकली अकाउंट से पैसे ले लेते हैं। वह जिस वजह से ऐसा करते हैं उसी वजह से तुम्हें भी करना है। यह सिंपल और कारगर है। सोई को उम्मीद नजर आने लगी थी, लेकिन तभी उसे याद आया कि पिछली रात उसके एक फ्रेंड ने बताया था कि 10% कंपाउंड इंटरेस्ट की बात पुरानी हो गई है। उसने हेनरी से पूछा, इस मॉडर्न वर्ल्ड में भी किसी को इतना हाई रिटर्न कैसे मिल सकता है? हेनरी का जवाब सिंपल था, 1926 में रिलायबल मार्केट डाटा कलेक्शन शुरू होने के बाद से स्टॉक मार्केट में हर साल 10% से ज़्यादा की ग्रोथ हुई है। हाँ, यह साल पर डिपेंड करता है और मार्केट हमेशा ऊपर नीचे होती रहेगी, लेकिन 2008 की फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद से ट्रेंड जारी रहा है। असल में सबसे कंजर्वेटिव स्टॉक पोर्टफोलियो भी तुम्हें 8% का इंटरेस्ट देगी। आखिर में हेनरी ने बताया, 5, 8 या 10% मायने नहीं रखता, मायने यह रखता है कि तुम्हारे प्री टैक्स इनकम पर कंपाउंड इंटरेस्ट लगातार बढ़ता ही रहेगा। बस इतना इंश्योर करो कि यह हर महीने तुम्हारे अकाउंट से ऑटोमेटिकली पहुंच जाए।
जोई की बॉस बाबरा ने उसे पैसों से जुड़े 3 मिथ के बारे में बताया। थर्सडे को हेलेनास कैफे से निकलने से पहले जोई की मुलाकात हेनरी के दोस्त बैरन से हुई। हेनरी ने जिंदगी बदलने और फाइनेंस में बैरन की मदद की थी। इसके अलावा बैरन ने जोई को बताया कि हेनरी हेलेनास कैफे के मालिक हैं। उसी मिनट से जोई इस मिस्टीरियल फाइनेंस के बारे में जानने लगी थी। उसी सुबह बाबरा जोई के डेस्क के पास आई और पूछने लगी कि उसने हेनरी से बात की या नहीं। जोई ने हाँ में जवाब दिया, लेकिन अभी भी उसके दिमाग में डाउट्स थे। वह मान चुकी थी कि पैसों को लेकर वह ज़्यादा अच्छी समझ नहीं रखती। बाबरा ने अपनी कुछ नॉलेज जोई के साथ शेयर करने का फैसला किया और उसे पैसों से रिलेटेड 3 मिथ के बारे में बताना शुरू किया। बाबरा ने कहा, पहला मिथ यह है कि ज़्यादा पैसे कमाना आपको अमीर बनाता है। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि प्रॉब्लम उनकी कम इनकम है, लेकिन असली दिक्कत उनके खर्च करने के तरीके में है। जो ज़्यादा कमाते हैं वह बस ज़्यादा खर्च करते हैं। इसका सलूशन है अपनी खर्च करने की आदत को बदलना। फॉर एग्जाम्पल, काम पर खाना ले आने से डेली $15 बचते हैं। बाबरा ने समझाया, दूसरा मिथ यह है कि पैसे बनाने के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है। बाबरा उन लोगों की गिनती भूल चुकी थी जितनों ने उसे यह बात बताई थी। जैसा कि हेनरी ने बताया, इसकी शुरुआत कम से कम $5 से की जा सकती है। बाबरा ने आगे बताया, यह जानने के लिए तुम्हें मैथमेटिशियन या वॉल स्ट्रीट इन्वेस्टर होने की ज़रूरत नहीं है कि कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे काम करता है। इसके उलट यह कि पैसे अपने आप बनने चाहिए, इसके लिए तुम्हें हर वक्त फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आखिर में बाबरा ने बताया, पैसों के बारे में तीसरा मिथ है कि बुरे वक्त में तुम्हारा सहारा बनने के लिए कोई होगा। चाहे गवर्नमेंट हो या फैमिली, आप हमेशा यह उम्मीद नहीं कर सकते कि कोई ना कोई आपकी मदद के लिए होगा। बाबरा ने समझाया कि यह अक्सर हम औरतों के मामले में होता है। हम सोचते हैं कि जब बुरा वक्त होगा तो कोई प्रिंस चार्मिंग कहीं से आकर हमें उड़ा ले जाएगा, लेकिन यह सिर्फ फेरी टेल है। जोई को अपना खुद का प्रिंस चार्मिंग बनने की ज़रूरत है। आखिरी लेसन हेनरी ने जोई को बताया कि आपको ज़िंदगी जीने के लिए रिटायरमेंट का इंतजार करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा आप अभी भी कर सकते हैं। फ्राइडे को काम पर जाते वक्त जोई को एहसास हुआ कि उसने हेनरी से 3 में से 2 ही सीक्रेट जाने हैं, इसलिए उसने तीसरा और आखिरी सीक्रेट जानने का फैसला किया और हेनरी से ज़्यादा नॉलेज लेने के लिए हेलेनास कैफे पहुंच गई। हेनरी दोबारा बात करने को लेकर खुश हुए और यह पूछने से शुरुआत की कि जोई के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, फ्यूचर में नहीं बल्कि अभी। कुछ देर सोचने के बाद जोई ने जवाब दिया कि वह अच्छी फोटोग्राफ लेना सीखना चाहेगी और लॉन्ग टर्म के लिए उसका सपना दुनिया घूमने का है। यह बात उसे दुखी कर देती थी कि वह एक ट्रैवल मैगजीन के लिए काम करती है, लेकिन कभी कंट्री से बाहर नहीं गई।
हेनरी ने बताया कि तीसरे सीक्रेट को अमल में लाने का वक्त आ गया है। अपने लिए बचत करना और उसे ऑटोमेटिक करना, यह सब ठीक है, लेकिन प्रेजेंट में पैसों की फिक्र के बिना जीने की भी जरूरत है। हेनरी ने पूछा, एक अच्छे फोटोग्राफी कोर्स में कितना पैसा लगता है? जोई ने जवाब दिया, लगभग $600। हेनरी मुस्कुराए। जोई को ड्रीम अकाउंट खोलने की जरूरत थी। अपने पेंशन प्लान के अलावा अगर वह हर रोज $5 बचा लेती है तो 6 महीने के अंदर उसके पास फोटोग्राफी कोर्स करने के लिए काफ़ी पैसे होंगे। लेकिन क्या उसके दुनिया घूमने के प्लान के लिए ड्रीम अकाउंट काफ़ी होगा? उसे तब भी कुछ वक्त के लिए काम बंद करने की ज़रूरत पड़ेगी। तब हेनरी ने उसे रेडिकल सबेटिकल कॉन्सेप्ट के बारे में समझाया, जिसके तहत उन्होंने खुद के लिए 100 कंट्रीज घूमने का वक्त निकाला था। सबसे पहले जिन जगहों पर वह गए थे उनमें से एक ग्रीस था। असल में वह मायकोनोस की फोटो ही जहां से यह सब कुछ शुरू हुआ, वह हेनरी की ही क्लिक की हुई थी। 3 सीक्रेट समझने के बाद अब जोई जान गई थी कि उसे क्या करना है। सबसे पहले वह अपने ट्रैवल मैगजीन के HR के साथ बैठी और पेंशन अकाउंट खोला। उसके बाद उसने 2 ड्रीम अकाउंट खोले, एक फोटोग्राफी कोर्स के लिए और दूसरा वर्ल्ड ट्रैवल के लिए। आखिर में वह बाबरा के साथ बैठी और पूछा कि क्या वह हर साल एक बार अपनी खुद की रेडिकल सबेटिकल ले सकती है। वह एब्रॉड में रहकर भी काम कर सकती है। बाबरा एक शर्त पर मान गई, जोई उसे पोस्टकार्ड भेजेगी। तब से 3 साल गुजर गए। जोई ने रेडिकल सबेटिकल ले रखा है। उससे भी ज़्यादा यह कि जो फोटोज़ वह दुनिया भर के ट्रैवल के दौरान क्लिक करती है वह उसी ट्रैवल मैगजीन में पब्लिश होने लगी जहां वह काम करती है। जोई अपने ड्रीम्स पूरे कर रही है और यह सब $5 की लाटे की असल कीमत पहचान कर हुआ। इस कहानी से हमने financial freedom के 3 सीक्रेट सीखे। शुरुआत अपने लिए प्री टैक्स अकाउंट में पैसे बचाने से कीजिए। बजटिंग की जगह ऑटोमेशन का तरीका अपनाइए। जोई की स्टोरी हमें बताती है कि कैसे ड्रीम अकाउंट खोलकर हम अभी और फ्यूचर में भी अपने सपनों को जी सकते हैं। कुल मिलाकर एक अनस्टेबल सिचुएशन में जीने का कोई एक्सक्यूज नहीं है। आपको सिर्फ $5 हर रोज सेव करना है, या यूँ कहें एक लाटे की कीमत। तो दोस्तों, यह थी the latte factor book की समरी। हमारा लक्ष्य है कि आप हमारे वीडियो से हर दिन कुछ न कुछ सीखें और इससे अपने जीवन को बेहतर बनाएं। उम्मीद है आपको यह video पसंद आया होगा। इस video को Like करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। मिलते हैं अगले video में। धन्यवाद।